राइगाल में आगामी 31 माई तक चिला पिशासन ने लॉकडाउन को बढ़ा दिया है इसी के मद्दे नज़र राइगाल पुलिस पिशासन भी फिर से एक बार जन्ता को लॉकडाउन का पालन कराने के लिए पूरी तरह से मुस्तैद हो गई है अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक अभिशेक वर्मा ने बताए कि लॉक्डाउन के बढ़ने पर पुलिस प्रिशासन की तैयरी पूर्वी के समान या थावत रहेगी बल्कि इस बार पुलिस और भी सक्त होने वाली है बेफजूल गूमने वालों और लॉक्डाउन का नियम तोरने वालों पर इस बार पुलिस सक्ती से निपटने के मूड में है जिला पुलिस अधिचक संतोष कुमार सिंग के सोच के अनुरूप इस बार भी जिला पुलिस द्वार सभी जगा हेल्प डसक पूर्वी की भाध ही चलता रहेगा हर जैरूरुत मन्द को पुलिस हर प्रकार की संभव मदद करेगी जीने की सभी सिमाय पूरी तऱ से सील है सभी जगा पुलिस के जवान मوجود है बगार इपास के और कोवीर जाज के किसी को भी सीमा में प्रवेश नहीं करने दिया जा रहा है साधी सभी प्रमुख चौक चौराहों पर 24 गंटे पुलिस के जवान मौजूद है हराने जाने वाले से पूस्ताज की जा रही है बगार आवश्यक कारी के घुमने निकले लोगों को समझा इसे कर वापस भेजा जा रहा है वालों की सघन जाज की जा रही है पूरो की तरह ही पूरो आदेश की तरह ही अनुरत रुपजारी रहेगी इसमें कुछ चीजों को छूब दी गई है जिसमें खास कर जो रिपेरिंग की दुकाने है मोटर वेहिकल की जो रिपेरिंग की जगह है टायर दुकान है उनको एक निलहरी समय ओधी तक खोलने हितू आदेशित किया गया है दूसरा जो वेंडर्स जो होते थे इस्टीट वेंडर्स जिनके माध्यम से खल, सज्जी और किराना का जो समान जो लोग बेस्टे थे उसकी समय ओधी बढ़ा के चार वजे किया गया है और कुछ है, ऐसे चीज़ों में रियायत दी गई है खासका क्रिशी उपकरान से संबंधित और वीच से संबंधित चीज़ों को इसमें छोड़ा छूप दिया गया है उसके लिए भी समय ओधी निरधारित की गई है संडे के दिन को कंप्लिट लागडाउन ही तो आदिशित किया गया है और इस पर से पूरू की तरह ही सभी जगा हमने बल लगाया हुआ है खासकर ग्राविल शेत्रों में भी क्योंकि अभी संख्या ग्राविल शेत्रों में जादा है इंडेस्ट्रेल एरिया और जो माइंस एरिया है वहाँ की संख्या कुछ ज़्यादा आ रही है तो वहाँ पर अलग से प्रशासन की जो गाइडलाइन है उसको भालो कराया जा रहा है हमारा हेल्पिंग जो डेक्स बना हुआ है जिसमें राशन के साथ अन्य जो चीजों का जो पब्लिक के तरफ से जो डिमांड होती है या उनके तरफ से जो आग्रह किया जाता है कोशिश की जारे की समय उधी में उनको कुड़ा किया जा सके इसके लिए अलग से ही एक डेकेटेड टीम मना के रखी गई है एक राश्तर देजिकार इसके लगाता मोनेटरिंग कर रहे है और हमारा कोशिश दिया रहेगा कि सभी जो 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 रतमन है उनको समय पे सुज़धाय मिल सके इसके लिए आपके चैनल के बाद हम से सभी लोगों से यही अपील है कि शासन के दोर जो भी गाइडलाइन जो जो जारी किया जा रहा है उसको अक्षरन साप आलं किया गया और सिर्फ प्रशाष्रन और पुरी परशें के चैनल के अगर अगर अक्षिस्ट की इसक परणा पड़ेगा कि जो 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 ज़र्व कि प्रशें अबिकी प्रशिपूर्ष है और संकमान सा जो गवर अभी लगातार उजर रहा है अभी यह जेखने में यह आया है कि तुरे राज्य में सबसे ज़्यादा जो संकमान है जो पजिटी जो डेट है और डेट है वो राइगर कई है इसलिए अभी गवर बचके रहना है और जो भी गाड़ें जो ज़री किया डेस्क रिपोर्ट समय नीव